दमस्ट कर दोस्तों जैश्री राम आप सभी को रामलला की विराशनी की बहुत बहुत बढ़ाई पूजा के लिए और उनकी प्रांट परतिष्ठा के समय का इंतजार कर रहे हैं जैसा कि मोदी जी पहुँच गया है तो हमारी भी तैयारी रैसे ही है तो फ्रेंस अभी मैं परशाद बना रही है देखिए मैं अभी खीर बनाऊंगी तो फ्रेंस आपने क्या-क्या बनाया रामलला की परशाद के लिए तो मैं तो अभी खीर बनाऊंगी और आपको आगे-आगे दिखाऊंगी मैंने क्या-क्या तैयारिया की है और इस खीर में थोड़ी अक्षद भी मिलाऊंगे जो हमारे घार आया वो आठा तो ऐसे मैं परशाद त्यार करूँगी तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ तो दोस्तों ये मेरे पास अक्षद है जिसमें से मैं कुछ दाने खीर में डालूँगी परशाद के लिए तो ये लेखी में थोड़ी सी डालूँगी और ये अपने राम लाला की भूब के लिए है ये तो आपकी तेयारी कैसी चल रही है और अभी कुछ ही पल में हमारे राम लाला जो पांसो सालों के इंकिजार के बाद दिराश मान दोने वाले हैं और ये अक्षद को मैं थोड़े से सतेज चावल मिला के ये रेखिए मैंने मिला दिया है और मैं इसके तीन हिस्से करूंगी एक तो हमारे पूजा में जाएगा और दूसरा हिस्सा जो हमारे तीजोरी जहां हम अपने पैसे वैसे रखते हैं वहां रखोंगी और तीसरा हिस्सा अपने घर में जहां जहां भी हमें जगे मिलेगा जहां जहां अपने छिरत में है वहां में डालूंगी तो फ्रेंट्स अब आगे की तैयारी भी मैं आपको दिखाँगी तो फ्रेंट्स यह हमारे बूट की तैयारी हमारे रामजी की यह देखिए और यह हमारे दिये हैं जो हुशाम को जलाएंगे तो यह हमारे रामजी के वस्त है जो अभी हम इनको त्यार करेंगे फिर आपको दिखाते हैं भूब की खीर तैयार हो गई है तो देखिए तो हमारी पूजा हो गई है और हम अभी आर्ती करेंगे हमारी सारी त्यारी हो गई अभी हमारे साथ आप सबी आर्ती करें जैश्री राम अभी हमारे साथ आर्ती करेंगे हमारे साथ आर्ती करेंगे हैं हमारे साथ आर्ती करेंगे हैं तो फैनली दोस्तों ये शाम हो गया है और हमारे राम डल्ला की स्वागत में दीपावली मनाने का समया आगया है तो देखिये दोस्तों मेरा ये दिया तयार है अब हम उपने दिये से अपने घर को सजाएंगे और राम डल्ला की स्वागत करेंगे जै श्रेडार। मेरी चाखट पे चलके आज चारो धाम आए हैं बजाओ ढोल सागत में मेरे घर गाम आए हैं कथा शबरी की जैसे जुड़ गई मेरी कवानी से नरो को आज धुने दो चरण आँखों के पानी से बहुत खुश है मेरे आशो के प्रभ के काम आए हैं बजाओ ढोल सागत में मेरे घर गाम आए हैं बजाओ भाम आए हैं